हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी भी pdf file को जेपीजी फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपके pdf file में एक पेज है, दो पेज है या फिर कई सारे पेजेस है तो आप उन सारे पेजेस को जेपीजी फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद ऊपर आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स में सर्च कर देना है pdf. आपको सिंपली यहाँ पे pdf to JPG आपको सिंपली यहाँ पे ये सर्च कर देना है। ये सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद ग्रीन कलर में कुछ इस तरीके से आपको ये ऐप दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पे इस ऐप को इंस्टॉल कर देना है। इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे इस ऐप को ओपन कर देना है। इस ऐप को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे थोड़ा वेट करना है। इसके बाद आपको नीचे कुछ इस तरीके से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का बटन दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे pdf file को जेपीजी फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके लिए ऊपर कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लस का बटन दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इसे अलाउ के बटन पे क्लिक कर देना है। अलाउ के बटन पे क्लिक करने के बाद जितने सारे mobile में आपको यहाँ पे pdf file होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। अगर आपको यहाँ पे pdf file नहीं मिलती तो आपको सिंपली यहाँ पे फाइल मैनेजर के बटन पे क्लिक कर देना है और उस फोल्डर में से pdf file को सिलेक्ट कर देना है। चलिए मुझे यहाँ पे ये pdf file को जेपीजी फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे मैं इस pdf file के बटन पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आपको सिंपली कन्वर्ट to image के बटन पे क्लिक कर देना और आपको यहाँ पे एक फोल्डर का नाम दे देना है। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टोटल हमारे pdf file में 32 पेजेस है। ये सारे 32 पेजेस हमारे फाइल मैनेजर में इमेज फॉर्मेट में सेव हो जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी pdf file image format में कन्वर्ट हो चुकी है। इसके बाद आपको सिंपली फाइल मैनेजर को ओपन करना है। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से pdf to JPG का फोल्डर दिखाई देगा। आपको सिंपली इस फोल्डर को ओपन कर देना है। इस फोल्डर को ओपन करने के बाद आपने जिस भी नाम से फोल्डर बनाया होगा आपको सिंपली उस फोल्डर को ओपन कर देना है।